आप लोगों ने सुना होगा कि एंजल्स होते हैं जो हमारे भले के लिए कुछ ना कुछ हमेशा करते रहते हैं, लेकिन वो लोग हमें दिखाई नहीं देते। लेकिन धरती पर कुछ ऐसे एंजल्स होते हैं डॉक्टर्स, जिन्हें हम आम जनता भगवान का रूप मानते हैं। जब काफ़ी ज़्यादा बीमार हो जाते हैं, जब होप छोड़ देते हैं, वो डॉक्टर्स ही होते हैं जिनके पास हम पहुँचते हैं और वो हमारी हर बीमारी का इलाज जो है करके देते हैं। आज है first of July national doctors day. तो आज मैं पहुँची हूँ करनाल के Sanjeev Bansal Ujala Cygnus hospital. तो सबसे पहले मैं बातचीत करते हैं मेडिकल डायरेक्टर Dr. Aabid Bhatt हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं, उनसे थोड़ी सी आज के इस Doctors Day के बारे में थोड़ी सी बातचीत करते हैं। सर, फर्स्ट ऑफ ऑल तो wish you very happy Doctors Day.
Thank you very much.
Sir, क्या कुछ बताना चाहेंगे इस आज के इस Doctors Day के बारे में, क्या कुछ इंपॉर्टेंस रहती है, क्यों मनाया जाता है? और देखने को मिलता है कि अभी हाइप थोड़ी क्रिएट हो चुकी है कुछ सालों से, काफ़ी ये Doctors Day सेलिब्रेट किया जाता है, तो उस पर क्या कुछ बताना चाहेंगे?
Doctors Day जो है, जो नेशनल Doctors Day है, actually it marks the birth and death anniversary of one of the most famous doctor, Doctor Bidhan Chandra Roy, जो आगे चल के काफ़ी प्रोमिनेंट फिगर बने, एक पॉलिटिकल फिगर भी बने। तो ये उनकी जो सेल्फलेस सर्विसेज थी ड्यूरिंग his tenure, जो उन्होंने अपने टाइम पे सेल्फलेस सर्विसेज दी थी, तो उस दिन को एक दिन फिक्स कर दिया गया कि इसको हम नेशनल Doctors Day सेलिब्रेट करेंगे। असल में क्या है कि जिस भी Doctor का, जैसे हम Doctor बिधान चंद्र रॉय की ही बात करें, तो उनकी जो लाइफ हिस्ट्री है वो एक सीख थी हमारे लिए, हम सारे डॉक्टर्स के लिए, कि उस टाइम पे एक लिमिटेड रिसोर्सेज में, जिस टाइम पे हमारा देश बहुत ही विभिन्न बीमारियों से जूझ रहा था, उसमें से अगर आप देखोगे कई सारी इम्पॉर्टेंट जो इन्फेक्शियस डिजीज़ है जिसने बड़े बड़े पेंडेमिक्स क्रिएट, एंडेमिक्स क्रिएट किए हैं, तो वो हमारे इंडिया में रिसर्च हुई है उनकी और ये पाए गए थे यहाँ पे, जिसमें से एक कॉलरा था जिसको हैज़ा बोलते हैं, मलेरिया था, रोनाल्ड रॉस ने उसको यहाँ पे इंडिया में उस पर स्टडी करी थी। उतने लिमिटेड रिसोर्सेज के बावजूद भी हमारे डॉक्टर्स ने उस टाइम पे इतनी मेहनत करके इतनी डेथ्स प्रिवेंट करी, लोगों का इलाज किया, सेल्फलेस सर्विसेज दी, तो इसलिए उनको याद किया जाता है। जैसे अभी आपने कहा कि रिसेंटली इसको कुछ ज़्यादा ही एक सोशल मीडिया में हाइप मिल गई है।
हाइप मिल गई है जी।
मेरा ये मानना है कि कोविड में थोड़ा सिनेरियो चेंज हो गया।
जी।
कोविड में अभी तक हमें ये लगता था कि हम आ, हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट वो है जो हमारे लिए अपनी जान दे पाए। तो फिर कोविड में ये देखा लोगों ने कि डॉक्टर्स ने कोविड के टाइम पे अपनी जान की परवाह ना की, अपनी फैमिलीज़ की परवाह ना की और लोगों का इलाज करते गए। कई डॉक्टर्स ने अपनी जानें खोई, कई डॉक्टर्स काफ़ी ज़्यादा बीमार हो गए, वेंटिलेटर्स पे चले गए, कई Doctor जो सर्वाइव भी करे ऑक्सीजन पे रहे काफ़ी टाइम तक। तो हेल्थ केयर में वर्कर्स, हेल्थ केयर वर्कर्स को जितना बड़ा हिट लगा उस टाइम पे, जितना हेल्थ इश्यूज उनको क्रिएट हुए, कोविड से अफेक्टेड हुए, इतना ही जितना नॉर्मल पॉपुलेशन से कई ज़्यादा हेल्थ केयर वर्कर्स को इम्पैक्ट हुआ। तो इसके बाद लोगों ने रियलाइज़ किया कि यार इन लोगों ने हमारे लिए सेल्फ सेक्रीफाइस किया, फैमिली सेक्रीफाइस किया। आपने उस टाइम के कई वीडियोस देखे होंगे कि कुछ डॉक्टर्स 10-10 दिन, 15-15 दिन के बाद घर जाते थे और अपने बच्चों से मिलते थे। छोटे बच्चों से बीच में एक शीशा रहता था तो उनको टच भी नहीं कर पाते थे, वो बाहर से शीशे को टच करते थे, अंदर से बच्चे टच करते थे, तो ये कंटैक्ट होता था। तो ऐसा लोगों ने देखा कि उस टाइम पे जो सेल्फलेस सर्विसेज थी, इतना बड़ा सेक्रीफाइस दिया डॉक्टर्स ने, तो इस वजह से उसके बाद मुझे लगता है काफ़ी लास्ट के 3-4 साल में Doctors Day एक सिंबल हो गया सेक्रीफाइस का। Now this day has become the symbol of sacrifice, because सबसे बड़ी चीज़ जो आप सेक्रीफाइस कर सकते हो that is your own life, and doctors have sacrifice their own life for the sake of the people of this country.
Shiva, definitely Covid के बाद सिनेरियो तो चेंज हुआ ही है, हमें देखने को मिला कि अगर उस टाइम डॉक्टर्स ना होते तो क्या कुछ होता लोगों का, वहाँ पर जाने तक गई हैं। तो वहीं आगे बातचीत करते हैं, जो इस वक्त जो, अ, बच्चे हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, स्टडी कर रहे हैं, वो Doctor बनना चाहते हैं। सर आपको देख रहे होंगे, शायद आप उन लोगों के लिए इंस्पिरेशन होंगे, तो उन सब बच्चों को आज नेशनल Doctors Day के दिन क्या कुछ मैसेज देना चाहोगे? क्योंकि सोचते तो हैं कि नाम के आगे Doctor लग जाएगा, लेकिन कितनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो, तो उन सब स्टूडेंट्स को, फ्यूचर डॉक्टर्स को क्या कुछ एक मैसेज?
Doctor नाम आगे लगना ना, it is an it symbol of एक, एक जो एक टाइटल होता है, एक रिस्पॉ-, एक, आ, हम ये कहते हैं कि इसे एक स्टेटस है ये, बट एक काफ़ी अच्छा एक, अ, स्टेटमेंट है ये है कि with great power comes great responsibility. अगर आप Doctor बनना चाहते हो बहुत अच्छी बात है, बट Doctor बनने के लिए you have to understand the responsibility that you have to take. आपको ये देखना है कि आपको कितना सेल्फलेस काम करना है, आपको ये देखना है कि आपको कितनी मेहनत करनी है। आठ आठ नौ नौ दस दस साल लगते हैं एक Doctor को पूरा बनने में, तैयार होने में, अपनी डिग्रीज कंप्लीट करने में। वो 10 साल प्राइम आपकी लाइफ है, जब आप यूथ होंगे तो आप अपने, जैसे मैं अपनी एग्जांपल दूंगा, आपके जो बाकी, अ, फ्रेंड्स रहे होंगे, कजिन्स होंगे, वो, अ, उनके अलग लाइफ चल रही होगी, आप किताबों से घिरे रहे होंगे, आपको ये भी नहीं पता होगा कि मेरे किस कज़िन की शादी होगी किसकी नहीं है, तो आपको सो एक अलग से आप कट ऑफ रहोगे। तो this is the responsibility that you have to bear. It's not because कि Doctor को पढ़ाई करनी है, उसको लर्न करना है, it's not, it's not just learning, it is a responsibility. अगर कोई Doctor पढ़ता है वो इतना ज़्यादा घिरा रहता है, इतना ज़्यादा अपने सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को इग्नोर करता है, वो इसलिए करता है क्योंकि कल को अगर मेरे पास कोई मरीज़ आता है, डेथ बेड पे होता है, I have to give my best. See, life बचाना, वो ऊपर वाले के हाथ में है। Doctor भगवान नहीं है, ये मैं हर बार ये बात कहता हूँ। Doctor भगवान बन भी नहीं सकता कभी, लेकिन Doctor एक ऐसा इंसान बन सकता है जो अपनी पूरी कोशिश कर सकता है किसी की भी जान बचाने में। अगर कोई भी बंदा अपनी पूरी कोशिश करे, अपनी जी जान लगा के किसी की बीमारी दूर करने में पूरी कोशिश करे, तो वो एक Doctor की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। आजकल जितने भी हमारे नए यूथ डॉक्टरीज की तरफ जा रहे हैं, विद पैसेज ऑफ टाइम उनको ये रियलाइज़ होगा कि जितना वो आगे बढ़ते जाएंगे इस फील्ड में, उतनी ही और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़ती जाएंगी, उतना ही और उनका जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है वो बढ़ती जाएंगी। तो मेरा मैसेज यही है सबको कि अगर आप इस फील्ड को चुनना चाहते हो, आप तभी इस फील्ड को चुनो अगर आप पूरा श्योर हो कि मैं ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ निभा पाऊँगा, क्योंकि इस रिस्पॉन्सिबिलिटी के चलते कभी कभार आप अपनी फैमिलीज़ को इग्नोर कर लेते हो। आप जैसे मैंने आप हाँ ऑब्वियसली ऑब्वियसली आपका कोई शेड्यूल नहीं रहता, आपका दिन रात कोई शेड्यूल नहीं है, आप दिन 24 घंटा आप ड्यूटी पे हो।
Then प्रायोरिटी पेशेंट्स बन जाते हैं।
तो अगर आप इस चीज़ के लिए रेडी हो, मेंटली रेडी हो, तो then this is the best thing for you. अगर आप चाहते हो कि मैं सर्विस दूं अपने लोगों के लिए, अपनी पूरी बेस्ट सर्विसेज दूं, then this is for you. और देखो, you can only give your best, outcome is never in your hand. हमारे हाथ में आउटकम नहीं है, हमारे हाथ में बस हमारी कोशिश होती है, वो कोशिश हम बेस्ट ही कर सकते हैं।
तो जी हाँ, जैसे सर ने बोला कि अगर आप सोच रहे हैं कि मुझे Doctor बनना है तो सबसे पहले तो अपना हंड्रेड परसेंट देना पड़ेगा। ये जो आप पीछे देख पा रहे हो ना सर्टिफिकेट्स वगैरह, ये सब सालों की मेहनत है, तभी आज सर यहाँ पर पहुँचे हैं एक समाज की सेवा के लिए कि ट्वेंटी फोर आवर्स आपको कभी भी जाना पड़ सकता है अपने पेशेंट्स के लिए, आपको प्रायोरिटी अपने पेशेंट्स के लिए रखनी है। किस तरीके से बोला कि दस साल तक लग जाते हैं एक प्रॉपर कंप्लीट Doctor बनने में, और तब भी आपको साथ साथ स्टडी करनी पड़ती है और आपको कंप्लीटली एक समाज सेवक जो है बन जाना पड़ता है। तो जितने भी लोग, जितने भी डॉक्टर्स इस वक्त हमें देख रहे हैं, karnal breaking news उन्हें हैप्पी Doctors Day विश करेगा। और जितने भी बच्चे जो हैं इस वक्त स्टडी कर रहे हैं, I hope उन्हें सर से कुछ सीखने को मिला होगा, क्योंकि सर ने बहुत अच्छी बात बताई है। तो एंड में यही करूँगी, यही कहना चाहूँगी, wish you very happy Doctors Day. This is me Kirti Kathuria from Karnal breaking news, Karnal.